हेलो फ्रेंड मेरा नाम है इर्फान इस वीडियो में मैं आप लोगों को चूरीदार पाजामा कटिंग करना बता रहा हूँ स्टेप बाइ स्टेप इस वीडियो में हम लोग चूरीदार पाजामा कटिंग करना सीखेंगे फैब्रीक कपड़ा दो दस है 2.10 मेजरमेंट इसका लंबाई 49 है हिप 42, नी, गुटना 18 और बॉटम 12 इंच इसको ऐसे फोल्ड करना है जैसे मैं डबल में फोल्ड कर रहा हूँ हुआ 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 है बॉटम में मार्जिंग रखेंगे 1.5 इंच बॉटम है 12 इंच मोहरी 12 है बारा का हाफ करेंगे 6 इंच 6 इंच यहां हम चूरी के लिए मार्क लगाएंगे चूरी कम से कम 8 इंच और ज्यादा से ज्यादा 12 इंच तो हम इसमें चूरी 10 इंच का रखेंगे 10 इंच तो 10 इंच चूरी दार के लिए चूरी के लिए मार्क लगाएंगे अब डारेक्ट जितना लंबाई है उसमें 10 इंच प्लस करके भी लगा सकते हैं मैं आप लोगों को चूरी का 10 इंच मार्क लगा कर दिखा रहा हूँ लेंथ लंबाई है 39 49 इंच जितना लेंथ है लंबाई है उतना इस मार्क में रख देंगे 39 49 इंच बिल्ट रखेंगे 7 इंच का 7 इंच बिल्ट और हाफ इंच आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन मिजर्मेंट टेप को ऐसे ही रहने देंगे और क्रॉच डेप्थ का मार्क लगाएंगे 15 इंच पे 14 इंच भी लगा सकते हैं बट यह थोरा फ्री चाहिए थोरा लूट चाहिए इसलिए हम 15 इंच पे लगा रहा है नी गुटना का सिंटर लगाएंगे 24 इंच पे इसका मोड़ी 12 इंच है तो यहां 6 इंच यहां भी एक 6 इंच पे मार्क लगाएंगे और इस मार्क को स्टेट करेंगे नी गुटना है 18 इंच 18 का हाफ करेंगे 9 इंच इसका हीप 42 है 42 इंच यहां से 17 इंच पे मार्क लगाएंगे 17 इंच पे 16 इंच भी लगा सकते हैं बट यह थोरा फ्री चाहिए थोरा लूट चाहिए कस्टमर को इसलिए हम 17 इंच लगा रहे हैं यहां से 1 इंच मार्जिंग देंगे इंच के बएईफ भी ङप पे मोड़ा रहे हैं जाल वट उपामगे इंच लगां मासमा मासम का यह नरी नर देनो Lights उब चेंच बढ़र कह जेए हैं डुले बट वह उपा हैं कर दो कर दो वन इंच एक इंच पर मार्क लगाएंगे सिलाई मार्जिंग दोनो तरफ आधा आधा इंच एक इंच इस मार्क में ऐसे रखकर और इस मार्क को स्टेट करेंगे थाई है 17 इंच और एक इंच मार्जिंग यहां से पाउने दो इंच अंदर एक मार्क लगाएंगे और इस मार्क को स्टेट कर लेंगे झाल झाल बेल्ट बॉक्स कटिंग करेंगे 22 इंच पे मार्क लगाएंगे 22 इंच पे 12 इंच 1.5 इंच इंच इक्स्ट्रा मार्जिन बेल्ट 7 इंच प्लस 2 इंच बेल्ट है 7 इंच का और 2 इंच इक्स्ट्रा रखेंगे तर इंच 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 इं आइउप कि ये वीडियो आप लोगों को जरूर पसंदा है तो आइउप तो लाइक किजेगा और चानल को सस्क्राइब नहीं किया है ते रिक्वेश्ट चानल को सस्क्राइब भी कर लीजेगा इस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूँ आप लोब से नेक्स्ट वीडियो में